अस्सलाम वालेकुम, this is abid ali haider। भाई India Pakistan kyun nahi aa raha? हम कुछ कहेंगे तो उनको तकलीफ़ होगी कि India डर गया, डर गया, India Pakistan की आके पिचों पे नहीं खेल सकता। हमने इसका सीधा सा सोल्यूशन निकाला है कि ना भाई हम उनके रिव्यूज़ लेंगे ना उनके रिव्यूज़ लेंगे। हमने ChatGPT से पूछा है कि भाई India Pakistan kyun nahi aa raha। अब हम वो वजह पढ़ते हैं कि ChatGPT ने हमें क्या बताया है कि India Pakistan kyun nahi aa raha। हमने कुछ नहीं बोलना, सिर्फ और सिर्फ आपके एआई ने बोलना है। अब वो एआई India का भी है, Pakistan का भी है, सॉफ्टवेयर तो एक ही है, एप्लीकेशन तो एक ही है। तो अब देखते हैं कि ChatGPT क्या वजह बताता है India की Pakistan ना आने की। आखिर क्या वजह है कि India Pakistan kyun nahi aa raha, हम इसकी अब हकीकत जानते हैं ChatGPT से। नंबर वन, कप्तान रोहित शर्मा ने कहा है यार Pakistan के खानों में इतने तेज़ मसाले होते हैं कि मैच से पहले ही हमारा हाल ख़राब हो जाएगा। इन्हें लगता है कि अगर बिरयानी में ज़्यादा मिर्च हो गई तो वो ना बैटिंग कर सकेंगे ना बॉलिंग। हम नहीं कुछ बोले भाई, ये तो बिरयानी की बात हुई है। नंबर टू, बाज़ भारतीय खिलाड़ी कहते हैं कि Lahore के शायकीन का शोर बहुत ज़्यादा है। उनका कहना है हम विकेट पर जाएं और वहाँ बस Pakistan Pakistan की गूंज हो तो सारी महारत एक तरफ और खौफ एक तरफ, बस खिलाड़ी अपनी तवज्जो बाउंड्री के बाहर के नारों पर ही ना लगाएं। यानी कि साथ मशवरा भी दे रहे हैं ना कि भाई आप अपनी बैटिंग पे ध्यान दें, जो बाउंड्री से बाहर Pakistan Pakistan के नारे होंगे वो ना करें। आगे चलें जी, कोहली साहब, कोहली साहब के बारे में तो उन्होंने ज़रूर बताना है। कोहली ने सोचा कि Pakistan में आकर अगर इन्हें पाकिस्तानी स्टाइल में रहना पड़ा तो क्या होगा। कहता है यार इनके कपड़े, इनका खाना, इनके मुहावरे हमारे साथ तो मजाकिया शो ही हो जाएगा। मीन्स के कोहली साहब कह रहे हैं कि ये ना होए कि कुत्ते ली हो जाए, मीन्स के जुगतें भी पड़ेंगी और नारे भी सुनने पड़ेंगे और उनकी तरह पाकिस्तानियों की तरह शलवार कमीज़ भी पहननी पड़ेगी, उनके स्टाइल में भी यानी कि कपड़े पहनने पड़ेंगे। तो भाई ये ना हो कि कपिल शर्मा शो ही उधर स्टार्ट हो जाए। अब ये सारी चीज़ें भाई हमारे रिव्यूज़ नहीं हैं, ये एक एप्लीकेशन है ChatGPT, ये उनके रिव्यूज़ हैं इंडियंस के बारे में। अब वो रिव्यूज़ को हज़म करना India पे डिपेंड करता है, हम तो सिर्फ पढ़ रहे हैं। आगे चलें, एक इंडियन खिलाड़ी ने कहा है कि Pakistan में हमें स्पाइसी फूड्स खाकर गेम खेलनी पड़ेगी और शायद होटल में Pakistan जिंदाबाद सुनना पड़ेगा। तो वो सोचते हैं कि यही वजह है कि मैच से पहले ही हम रिटायर हो जाएंगे।
अच्छा, India क्या करता है? India भी तो यही करता है ना कि जब वो अपने होम ग्राउंड पे लोगों को बुलाता है तो उसके शायकीन क्या करते हैं, वो एक बाउंड्री कोई इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया की तरफ से लग जाए तो उनको मौत पड़ जाती है, और अपना खिलाड़ी सिंगल ले ले तो वो कहते हैं वाह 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 क्या बात है, क्या बात है। तो ये चीज़ ना वो टिट फॉर टैट है। अगर आप करने का हौसला रखते हैं ना तो दूसरे कान से सुनने का भी हौसला रखें। चलें जी आगे चलें। ये भी सुनने में आया है कि हिंदुस्तानी cricket टीम के खिलाड़ियों को पाकिस्तानी cricket टीम के फैंस से मोहब्बत हो गई है। अब वो कहते हैं कि मैच जीते या हारे, आखिर में इनके साथ, इन सब के साथ सेल्फी लेने का इरादा है। अम, अब आपको पता तो चल गया है कि अगर India Pakistan आ गई तो उनके नसीब में सिर्फ़ और सिर्फ हार ही होगी। तो वो कहते हैं कि जी अगर Pakistan आ गए तो हम जीतें या हारें, हमें तो सेल्फी लेना ही पड़ेगी। तो भाई एक चीज़ ज़हन में रखें, हम इसको भी साइड पे करें कि ChatGPT क्या कहता है India के बारे में, क्या नहीं कहता। हमारा कहना तो सिर्फ ये है कि cricket एक फेयर गेम है, इसको फेयर तरीके से चलने दें। इसके अंदर ना पॉलिटिक्स लेके आए, इसके अंदर ना वो बाउंड्रीज़ की एक वॉल लेके आए, इसको खेल ही रहने दें। इसको वो जिसे कहते हैं ना कि इंजॉयमेंट का एक सोर्स है, इसे इंजॉयमेंट का एक सोर्स ही रहने दें। और ये चीज़ मैं आपको बता दूं कि आईसीसी के लिए ये बहुत ही एक जिसे कहते हैं ना कि परेशान कुन, हैरान कुन फैसला होगा अगर Pakistan India का मैच ना हुआ, क्योंकि आईसीसी का जो बजट है ना वो इस मैच पे डिपेंड करता है। ये बात आपने ज़हन में रखनी है। आईसीसी Pakistan India मैच से बहुत पैसे कमाता है। ये अब पैसे का वर्ड्स आप समझ लें कि डॉलर्स में चला गया है, वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाता है Pakistan India के मैच से। तो अगर वाकई ही icc champions trophy में India Pakistan नहीं है, क्योंकि Pakistan ने तो मौक़िफ़ अपना सख्त कर लिया है। Pakistan तो कह रहा है कि भाई हम शारजा नहीं लेके जा रहे इस टूर्नामेंट को, हम अपनी पिचों पे ही खेलेंगे। हाँ, थोड़ा सा और अगर बीच में कोई आ, सियासी अवामिल शामिल होते हैं और उनकी वजह से अगर ये मैच यहाँ से शिफ्ट हो जाता है शारजा, तो वो एक अलग चीज़ है। तो वो तो फिर जैसा हम वीडियोस बना रहे हैं इस तरह फिर इंडियंस, India का जो मीडिया है वो तो फिर बेतहाशा वीडियोस बनाएगा कि देखा India की जे जे हो, India की जे जे हो, वो जे जे कार India की हो जाएगी कि देखा हमने पाकिस्तानी जो एक टूर्नामेंट था icc champions trophy का उसको हमने शारजा। लेकिन अभी तक हमारे आ, उसके ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी गवर्नमेंट इस मौक़िफ़ पर सख्ती से यकीन दहानी करा रही है कि भाई अगर icc champions trophy होगी तो वो पाकिस्तानी ग्राउंड पे ही होगी, वो Pakistan से बाहर किसी ग्राउंड पे नहीं होगी। और अगर India नहीं आता।
तो ना आए, ਠੱਠੇ ਖੂਹ 'ਚ ਜਾਣ, ਠੱਠੇ ਖੂਹ 'ਚ, you know ਠੱਠੇ ਖੂਹ किसे कहते हैं? तो वो आप इसको ट्रांसलेट कर लीजिएगा कि ਠੱਠੇ ਖੂਹ किसे कहते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि फिर India, इसका मतलब है कि वो Pakistan की तरफ से बैन हो जाएगा, फिर आपस में इनका कोई एक वो जिसे कहते हैं मैच नहीं होगा, और इनका मैच नहीं होगा तो शायकीन को क्या मिलेगा? शायकीन को चाहिए इंजॉयमेंट और उनको चाहिए एक फेयर गेम से इंजॉयमेंट। बाकी हमारी कोशिश है, हमने तो ना इधर के कमेंट पढ़े हैं ना उधर के कमेंट पढ़े हैं, हमने तो एक एप्लीकेशन से कमेंट निकाले हैं और आज आके वहाँ पे एक ही बात है कि भाई पाकिस्तानी खाने, पाकिस्तानी खाने poori duniya से लोग खाने इधर आते हैं, आ, ऐसे खाने कि लोग खा कर कहते हैं वाह, क्योंकि आप ये देख सकते हैं कि पाकिस्तानी फूड वीलॉगर्स के यूट्यूब चैनल्स किस तरह चलते हैं और वो किस तरह से बताते हैं कि एक गली मोहल्ले वाला, एक फाइव स्टार वाला, दोनों का टेस्ट ज़बरदस्त किस्म का होता है। तो भाई इंडियंस आएंगे तो ज़ाहिर बात है हमारे खाने खाएंगे, जब हमारे खाने खाएंगे तो वो हमारे फ़ैन हो जाएंगे और फिर जब वो फ़ैन हो जाएंगे तो फिर उनको हर दफ़ा आना पड़ेगा, क्योंकि हमें ये भी पता चला है कि इंडियन cricket टीम जो है वो आना चाहती है, लेकिन उनको जिसे कहते हैं कि उनकी गवर्नमेंट की तरफ से Pakistan आने की इजाज़त नहीं मिल रही। बाकी अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।